कौन से दिन अच्छे बुंदेल खंड के एक शहर में एक सेट रहता था वो बहुत मालदार था उसकी कई हवेलियां थी जमीन जायदाद थी उसके घर में हुन बरस रहा था सेट के चार बेटे थे चारों खुबसूरत सजीले जवान अक्लमंद और दाना जब बड़े बेटे की शादी हुई तो नगर सेट ने दूरन देशी का इंतिहान लेने के लिए अपनी बहु से एक सवाल पूछा बहु जी पिता जी ये बताओ के कौन से दिन अच्छे होते हैं बहु ने जवाब दिया पिता जी गर्मी के दिन बहुत अच्छे होते हैं उस वक्त ना सर्दी की परेशानी रहती है और ना बरसाद की कीचर दिन खस की टटी में कट जाता है रात को बाहर सो सकते हैं बात अच्छा ये कहकर नगर सेथ खामोश हो गया लेकिन जब दूसरे बेटे की शादी हुई तो उसने नई बहु के सामने भी वो ही सवाल रखा उसने जवाब दिया पिता जी दिन तो बरसाद के अच्छे होते हैं हर तरफ हर्याली ही हर्याली होती है और सावन में जूले डालकर जूलने का तो मज़ा ही निराला होता है चड़े हुए दरिया और नदी नाले देखकर दिल बाग बाग हो जाता है सेथ उसकी ये बात सुनकर खामोश हो गया लेकिन जब तीसरे बेटे की शादी हुई तो उसने अपनी उस बहु से भी यही सवाल किया उसने कहा पिता जी दिन तो सर्दी के भले होते हैं सर्दी हो तो गर्म कपड़े पहन कर जहां जी चाहे घूमो फिरो मीठी मीठी धूप के मज़े लूटो और रात को नर्म बिस्तर में लिहाफ ओड़ कर सोया जा सकता है इसलिए सर्दी के दिन बहुत अच्छे होते हैं नगर सेट बहु की बात सुनकर चुप हो गया चंद माह बाद जब चौथे बेटे की शादी हुई और बहु घर आई तो सेट ने यही सवाल छोटी बहु से भी किया उसने बड़े इंकसार से जवाब दिया पिता जी दिन वही अच्छे होते हैं जो सुक से गुजर जाएं बहुत अच्छा बेटी चौथी बहु का जवाब सुनकर नगर सेट का चेहरा खिल उठा तकदीर का खेल भी अजब होता है कहीं धूप तो कहीं चाओ कहीं गुर्बत तो कहीं तवंगरी इस तरह आजमाईश के दिन भी आ गय नजानी किस बात पर राजा का मिजाज बरहम हुआ और वो सेट से बजजन हो गया राजा ने उसे शहर छोड़ने का हुक्म दिया नगर सेट जिस हालत में हो उसे और उसके साहे खानदान को देश बदर कर दिया जाए हाकिम ने जाकर नगर सेट को राजा का हुक्म सुना दिया सब की तलाशी ली गई और घर से एक तिनका तक उठाने का हुक्म न था तीन कपड़ों के साथ खाली हाथ उन्हें शहर से निकल जाना था जब सब बाहर निकल गए तो छोटी बहु सामने आई उसके हाथ में हांडी थी उसमें एक किलो के करीब गूंधा हुआ आटा रखा था जब सिपाही ने उससे हांडी चीनना चाही तो उसने कहा शिरिमान जी मैं सबसे चोटी बहु हूँ सबसे चोटी बहु होने की वज़ा से मैं अब तक खाना नहीं खा सकी बाकी सब खा चुके हैं क्रिपा करके या तो पहले मुझे खाना पका कर खा लेने दीजिए या फिर ये आटा मुझे साथ ले जाने दीजिए राजा का हुक्म था कि उन्हें फौरण शहर बदर कर दिया जाए लिहाज़ा सिपाही ने बहु को आटे की हांडी ले जाने की इजाज़त दे दी नगर सेथ अपने खानदान के साथ एक काफले की शकल में आगे बढ़ने लगा ये कारवां एक मकाम से दूसरे मकाम पर कूच करता हुआ आगे बढ़ता रहा रास्ते में वो एक जगए सुस्ताने बैठ गए उस वक्त धूप बहुत तेज थी और लू के थपेड़े जिस्म को छुलसा रहे थे परेशानी के आलम में बड़ी बहु के मूँ से अचानक निकल आया हाई कितनी गर्मी है जिस्म भुना जा रहा है हाई कितनी गर्मी है जिस्म भुना जा रहा है सेट ने बहु की बात सुनकर कहा तो क्या हुआ खस की तटी क्यों नहीं लगवा लेती ताकि आराम मिले बहु चड़कर खामोश हो गई चंद रोज बाद बरसाथ का मौसा मा गया बादल घिर आये हवा चली और उसके साथ ही पानी बरसने लगा थोड़ी देर में ऐसी मूसला धार जड़ी लगी के सब लोग पना लेने भागे दूसरी बहु उसी जंगल बेयावान में एक छूटी सी छोपड़ी में आकर बहुत दुखी हुई सेच से न रहा गया उसने उसके जानेब रुख करके आहिस्ता से कहा बहु जी आज तो बरसाथ में जूले डालकर जूलने में मज़ा आ जाएगा दूसरी बहु छेप सी गई रात हुई पानी थम गया लेकिन जंगल के खुले माहौल की वज़े से सर्दी बढ़ गई सब के दाथ बचने लगे तीसरी बहु भी मारे सर्दी के ठिटूरी जा रही थी उसे ठिटूरते देखकर सेठ ने तीर छोड़ा बहु घबराती क्यों हो नर्म बिस्तर में जाकर लेहाफ ओड़कर सो क्यों नहीं लेती बहु ये सुनकर मारे शर्म के जमीन में गड़ गई चोटी बहु ने कंडे जलाए और साथ लाए आटे की रोटियां सेखकर सब को दी सब ने दो-दो रोटियां खाकर पेट भर लिया वो आटे में एक लाल भी छुपा कर लाई थी उसने उसे अपने शोहर को दिया फिर यूं कहा और साथ ही घर का जरूरी सामान भी खरीद लाना ठीक है उसका शोहर गाउं में साहुकार के पास गया और लाल बेच दिया जरूरी सामान लेकर आ गया दूसरे दिन वो एक और शहर में पहुँचे वो एक मंदिर में जाकर ठेरे सेथ ने उन रुपयों से तिजारत शुरू की आहिस्ता आहिस्ता अपना कारोबार पहला दिया और चारों लड़के भी सख्त महनत मशक्कत करने लगे आखिर चंद बरस बाद उसने वहां अपनी हवेली बना ली और देखते ही देखते वो उस शहर का भी बड़ा सेथ बन गया मगर ये शहर भी राजा की सल्तनत में शामिल था राजा को जब उसका इल्म हुआ तो वो उसकी हवेली के गिर्द चक्कर लगाने आया उसने वहां कान लगा कर सुना सेथ का बड़ा लड़का कह रहा था मेरे लिए पान बना कर लाओ जी इतनी रात को पान खाने की क्या तुक है चूना नहीं है बहु ने जवाब दिया तो क्या हुआ मेरे कान की बाली में एक पक्का मोती है उसको जला कर मेरे लिए पान लगा दू जी लड़के ने कहा ये कैसे हुआ ये आन की आन में इतना मालदार और खुशाल हो गया राजा ने सोचा अलस सुबह राजा ने सेट को पकड़वा कर बुलवाया और पूछा बताओ बड़ा कौन है हम या तुम सेट ने हाथ जोड़ कर कहा बड़े तो आप ही है महराज कहा आप और कहा मैं एक पामूली सा सेट साफ साफ जवाब दो वरना तुमारे खानदान को बहु बेटियों समेथ जेल की हवा खानी पड़ेगी राजा ने डांट कर कहा जैसा हुक्म सरकार कल आपको इस सवाल का जवाब मिल जाएगा सेट ने जवाब दिया सेट ने घर आकर सारा किस्सा सुनाया तो छोटी बहु ने कहा बिता जी आप महराज से कहलवा दे कि इस छोटे से सवाल का जवाब मेरी छोटी बहु देगी वो इसके लिए रनवास भरवाएं और लिवाने के लिए पाल की भेजें राजा ने वो ही सब कुछ किया जब लोग दरबार में पहुँच गए तो राजा ने पूछा बड़ा कौन है हाम या तुम्हारे ससुर छोटी बहु ने जवाब दिया बड़े आप ही है महराज हम बड़े कैसे हो सकते हैं आप जैसे बड़े लोग ही मेरे ससुर की जायदाद जब्द कर सकते हैं हम सब को देश बदर कर सकते हैं और अपनी हिम्मत और मिहनत से हम फिर खुशहाल हो जाएं तो फिर जेल की हवा खिलाने की धमकी दे सकते हैं राजा ने टोकते हुए कहा बड़ा वो क्यों नहीं जो पक्का मूती जला कर उसकी राख से पान खाना चाहता था ये तो सब वक्त की बात है महराज छोटी बहु ने जवाब दिया हम दिन के अच्छे गुजरने पर यकीन रखते हैं और हर दिन एक जैसा मानते हैं ये जवाब सुनकर राजा की आखे खुल गई हम समझ गए उन्होंने फॉरण सेट की जब्त शुदा सारी जायदात लोटा दी उसे दोबारा शहर में बाइजद वापस बुला लिया